ये है खोजवर्ड और खोजवर्ड में हम आपको दिखाते हैं ऐसे वीडियो जो आपने अभी तक ना सुने होंगे ना देखे होंगे दोस्तो आज के खोजवर्ड में हम आपको बता रहे हैं एक ऐसे लड़के के बारे में जो दो साल से अंडे दे रहा है और उसको लेकर डॉक्टर और विज्ञान भी फेल हो चुका है आखिर क्या है पूरी कहानी इससे पहले आप हमारे खोजवर्ड को सब्सक्राइब कीजिए लाइक कीजिए और शेयर कीजिए तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तो आपने मुर्गी पक्षियों और कई तरह के जानवरों को अंडे देने की बात तो अब तक सुनी होगी लेकिन कोई आप से कहे कि कोई लड़का अंडा दे सकता है या कोई इंसान अंडे दे सकता है तो आप कहेंगे चलहट पीछे पागल बना रहा है और सुनकर आपको हसी भी आ जाएगी लेकिन ये बहुत सच है ये कड़वा सच है जिसको सुनकर आप चौकेंगे ही नहीं आप दांतों तले उंगली दवाने पर मजबूर हो जाएंगे लेकिन ये एक बिल्कुल सही बात है एक लड़का जिसको हम आपको फोटो में दिखा र तो अब हम पूरे मामले की पड़ताल करते हैं दरसल ये मामला इंडोनेशिया का है इंडोनेशिया के एक कस्वे में 14 साल का लड़का जिसका नाम है अकमल वो दो साल से अंडे दे रहा है और ये देख डॉक्टरों के भी पसीने छूट रहे हैं हाल में हैरान कर देने वाला एक वीडियो भी सामने आया था जिसमें अकमल डॉक्टर के सामने अंडे दे रहा है अब ये कोई पीछे या कहीं से अंडे लाने की बात नहीं है दोस्तों डॉक्टर के सामने अकमल ने अंडे दिये अकमल और उसके परिवार का दावा है कि वो पिछले दो सालों में 20 अपनी आखों के सामने अकमल को अंडे देते हुए देखकर डॉक्टर भोचक के हैं। हलाकि डॉक्टर्स का मानना है कि किसी इंसान के शरीर में ऐसे अंडे बनना नामुम्किन है। कुछ लोगों का कहना है कि यह एक ट्रिक है और अकमल अपने शरीर के अंदर पहले से ही अंडे रख लेता है और उसके बाद वो अंडों को बाहर निकालता है। लेकिन अकमल और उसका परिवार इस दावे के साथ हॉस्पिटल पहुँचे जहां अकमल का एक्सरे भी कराया। जब डॉक्टरों ने जाच की तो उसके एक अंडा नजर आ रहा था। अब डॉक्टरों को समझ नहीं आया। अकमल के पिता ने डॉक्टर को बताया कि इससे पहले वो 18 अंडे दे चुका है, वही डॉक्टर के सामने उसने दो अंडे ततकाल दे दिये। अकमल के पिता ने कहा हमने जब पहले अंडे को खोड़ कर देखा तो पाया कि वो पूरी तरह से पीला था जब हमने दूसरे अंडे को खोड़ कर देखा तो वो पूरी तरह से सफेद था परिवार ने बताया कि अंडे निकलने की अजीब बिमारी से उसका बेटा बहुत परे तब तक आप देखते रहिए खोज वर्ड